Hello everyone, welcome to PHARMAROCKS YouTube channel. PHARMAROCKS के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल में आपका स्वागत है। आज के VIDEO LECTURE में हम डिटेल में स्टडी करेंगे Keraglo Eva tablet के बारे में। तो हम सीखेंगे ये टैबलेट के बेसिक यूज़ के बारे में कि कौन से अलग-अलग मेडिकल कंडीशन में ये टैबलेट को यूज़ किया जाता है। साथ ही जानेंगे उसके डेली डोज के बारे में, सीखेंगे उसके साइड इफेक्ट्स और वार्निंग एंड कॉन्ट्राइंडिकेशंस की डिटेल स्टडी करेंगे आज के लेक्चर के अंदर। तो सीखते हैं Keraglo Eva tablet के बारे में आज के लेक्चर में। तो expert lecture by Amar sir, assistant professor and founder of PHARMAROCKS. Thank you for being PHARMAROCKS family. Updated रहिए फार्मा नॉलेज के साथ। एक्सेस कर सकते हैं study material, TEST SERIES और साथों साथ disease and medicine related course PHARMAROCKS के ऐप ऊपर। तो अब सीखे दवाइयों के बेसिक यूज़ के बारे में, उनके डोज के बारे में, उनके साइड इफेक्ट्स के बारे में और वार्निंग एंड कॉन्ट्राइंडिकेशंस को एक साल तक अफोर्डेबल प्राइस में सरल भाषा में PHARMAROCKS के मोबाइल एप्लीकेशन के ऊपर। तो Android user Android app download करें, iPhone यूज़र ऐप स्टोर से लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मिल जाएगी, या फिर 9016312020 पे आप हमें कॉल या व्हाट्सएप कर सकते हैं। तो अब सीखते हैं Keraglo Eva tablet के बारे में। तो ये ऐसे क्लास का मेडिकेशन है कि जिसको हम न्यूट्रिशनल सप्लीमेंट्स कहते हैं और ये हमें ऐसे वैल्यूएबल न्यूट्रिशंस प्रोवाइड करती है कि जो हमारी बालों की मजबूती को बढ़ाता है, उनकी जो हेल्थ होती है उनको इम्प्रूव करता है, कि जो हमारे, अ, बॉडी के अलग-अलग ऑर्गन्स को प्रॉपर हेल्दीनेस चाहिए, कि जैसे न्यूरॉन्स की हेल्दीनेस होना ज़रूरी है, अ, वेन्स की हेल्दीनेस होना ज़रूरी है, हमारा हार्ट प्रॉपर हेल्दी होना चाहिए, हमारे लंग्स हेल्दी होने चाहिए। उसी तरह से हमारे बॉडी के अंदर जो इम्पोर्टेंट एक पार्ट है कि जो हमारे हेयर होते हैं, हमारे जो बाल होते हैं, उनका भी एक प्रॉपर हेल्थ होना ज़रूरी है। तो अगर उनकी हेल्दीनेस कम हो जाती है, उनकी स्ट्रेंथ कम हो जाती है, तो उसको इम्प्रूव करना ज़रूरी है। तो ऐसे कंडीशन में ये Keraglo Eva tablet आपको काफ़ी यूज़ करते हैं। और ये स्पेशली जो Hair fall रिलेटेड जो बीमारियां होती है, Hair fall रिलेटेड जो प्रॉब्लम्स होते हैं, उसको ठीक करने में ये मेडिकेशन यूज़ की जाती है। Keraglo Eva के मैन्युफैक्चरर्स के बारे में हम समझे तो आईपीसीए लैबोरेटरीज लिमिटेड उसके मैन्युफैक्चर है कि जो एक इंडियन मल्टीनेशनल फार्मास्यूटिकल कंपनी है कि जो, अ, उसका जो मेन हेडक्वार्टर्स मुंबई के अंदर है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं आईपीसीए का लोगो और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आईपीसीए द्वारा ये बनाया हुआ जो टैबलेट है Keraglo Eva. आगे अब करते हैं उसकी डिटेल लेबल की स्टडी। तो सबसे पहले आप ऊपर देख लो कि ग्रीन लेबल यहाँ पे है। ग्रीन एक सिंबल है कि जिसको हम कहते हैं कि, अ, प्रॉपर ये वेजिटेरियन ही है ये टैबलेट, इसमें कोई भी ऐसे नॉन वेजिटेरियन कंपोनेंट्स नहीं है। सेकंड, और यहाँ पे देखिए तो मैन्युफैक्चर का लोगो है IPCA, food safety standard authority of India द्वारा ये प्रमाणित किया हुआ प्रोडक्ट है। साथों साथ यहाँ पे कंपनी ने उसका नाम इंग्लिश में भी लिखा है और हिंदी में भी Keraglo Eva लिखा है। फिर इसके अंदर जो कंटेंट है वो यहाँ पे शॉर्ट में लिखा है कि बोरेज ऑयल उसके अंदर प्रेजेंट है, मल्टीविटामिन्स उसके अंदर है, मल्टी मिनरल भी है और साथों साथ आयरन एंड ग्रीन टी के एक्सट्रैक्ट है और ग्रेप सीड के एक्सट्रैक्ट भी ये टैबलेट के अंदर अवेलेबल है। एक ब्लिस्टर के अंदर आपको ये 10 टैबलेट जो है वो दी जाती है। आगे जाने उसके डिटेल के बारे में तो यहाँ पे आप हम उसका कंटेंट देख सकते हैं प्रॉपर कि ईच फिल्म कोटेड टैबलेट की ये फिल्म कोटेड टैबलेट्स आती है और एक टैबलेट के अंदर कौन से इंग्रेडिएंट कितनी अमाउंट में है। तो बोरेज ऑयल जो है वो ट्वेंटी परसेंट जितना है कि जिसके अंदर गामा लिनोलेनिक एसिड प्रेजेंट है दस एम जी और टोटल जो ऑयल है वो पचास एम जी की क्वांटिटी में उसके अंदर अवेलेबल है। फिर एन एसिटाइल एल सिस्टीन जो है वो भी है इसके अंदर पचास मिलीग्राम जितना, आयरन उसके अंदर प्रेजेंट है, विटामिन बी थ्री है, बायोटिन भी है, ग्रेप सीड के एक्सट्रैक्ट है, ग्रीन टी आप यहाँ पे देख सकते हैं उसके एक्सट्रैक्ट है, फिर कोलाइन भी उसके अंदर प्रेजेंट है, जिंक है, आइनोसिटॉल है, कॉपर, फॉलिक एसिड, सिलेनियम जैसे मिनरल्स भी उसके अंदर प्रेजेंट है। तो इस तरह से हम कह सकते हैं कि एक मल्टीविटामिन, मल्टी मिनरल और साथों साथ ऐसे इंग्रेडिएंट उसके अंदर ऐड है कि जो आपके Hair fall होने से प्रिवेंट करवाते हैं। फिर यहाँ पे देखो तो बेस्ट बिफोर 24 मंथ्स लिखा है, मतलब कि उसके मैन्युफैक्चरिंग डेट से 24 मंथ तक आप उसको यूज़ कर सकते हैं। बच्चों से उसको दूर रखना है, keep out of reach of the children, ये खास इसके डायरेक्शन है। स्टोरेज हम देखें तो लिखा है कि कूल प्लेस पे आपको और ड्राई प्लेस पे उसको रखना है और डायरेक्टली सनलाइट से उसको प्रोटेक्ट करना है। बाकी यहाँ पे रिकमेंडेड यूजेस में डोज भी दिखा है कि वन टैबलेट पर डे, कि दिन में एक ही टैबलेट जो है वो खासकर पेशेंट उसको यूज़ करते हैं। और मार्केटेड बाय में लिखा है कि आईपीसीए लेबोरेटरीज लिमिटेड की जिसकी रजिस्टर्ड ऑफिस मुंबई के अंदर है। तो इस तरह से प्रॉपर आप उसके अंदर कंटेंट जो है वो देख सकते हैं। बाकी देखिए उसके इंग्रेडिएंट के जो मेन इंग्रेडिएंट है तो वो है बोरेज ऑयल है, गामा लिनोलेनिक एसिड है, N acetyl L cysteine, multivitamin and multi mineral उसके मेन की इंग्रेडिएंट है। तो गामा लिनोलेनिक एसिड का यहाँ पे हम फंक्शन समझते हैं, because multivitamin और मल्टी मिनरल्स के तो हम बेनिफिट्स जानते ही है, बट यहाँ पे जो एक नया इंग्रेडिएंट ऐड है कि जो है गामा लिनोलेनिक एसिड कि जो बोरेज ऑयल के अंदर से हमें मिलता है।
तो ये एक एसेंशियल फैटी एसिड है कि जो बोरेज ऑयल में से हमें मिलता है और ये क्या करता है, रिड्यूस करता है Hair loss. यहाँ पे सिंपली लिखा है कि वो रिड्यूस करता है Hair loss को और साथों साथ जो हेयर की जो ग्रोथ होती है उसको प्रमोट करता है। तो यहाँ पे आप डायग्राम में देखिए खास कि जब आप ये मेडिकेशंस को रेगुलरली यूज़ करते हैं तो समझो कि फीमेल के अंदर हम देखें तो सबसे पहले कि समझो कि हेयर आपके यहाँ तक थे तो उसकी जो ग्रोथ है वो कुछ समय के बाद शोल्डर से नीचे तक आ सकती है इस तरह से, और फिर वो ग्रोथ और नीचे आपके कमर तक भी जा सकते हैं। तो आप देखो सिंपली ये मेडिकेशंस क्या करती है कि जो हेयर की जो ग्रोथ है वो ग्रोथ जो है वो स्पेशली इंक्रीज करता है कि जिससे आपके बालों की जो ग्रोथ जो है वो अच्छी होती है और साथों साथ Hair loss कम हो जाता है। ये आप सम, सिंपली समझिए कि जब आपके हेयर भले ग्रोथ कर रहे हैं पर कुछ लेंथ तक जाने के बाद वो समझो कि टूट जाते हैं, वो उसका Hair loss हो जाता है, तो क्या होता है कि वो लंबे नहीं हो पाते। तो प्रॉपर हेयर की ग्रोथ के लिए, उनकी मजबूती के लिए गामा लिनोलेनिक एसिड का होना ज़रूरी है कि वो हमें ये टैबलेट में से मिलता है। और ये स्पेशली क्या करेगा, जो Hair loss है या फिर जो एलोपेसिया की जो हम कंडीशन कहते हैं उसके ट्रीटमेंट में हम उसको प्रिस्क्राइब कर सकते हैं। तो ये टैबलेट के हम बेनिफिट समझते हैं। तो ये क्या करेगा, आपके Hair loss को जो है वो रिड्यूस करता है। सेकंड उसका बेनिफिट हम देखें तो हेयर की जो ग्रोथ होती है उसको स्टिमुलेट करता है कि जो बाल जो कई बार उनकी ग्रोथ नहीं होती, कि जैसे हमारे दूसरे बॉडी कि जैसे हमारी हाइट वगैरह कुछ एज तक इंक्रीज़ होती है, जैसे हमारे बॉडी के जो अलग अलग ऑर्गन्स डेवलप होते हैं, ऐसे हेयर भी अच्छे से ग्रोथ होना ज़रूरी है, पर कई बार हेयर ग्रोथ नहीं होती। तो Keraglo Eva टैबलेट जो है वो आपको हेयर ग्रोथ करवाने में भी काफ़ी हेल्प करती है। फिर क्वालिटी जो है हेयर की वो भी इम्प्रूव होती है। साथों साथ जो हेयर का जो ग्रोथ साइकिल होता है उसको भी प्रॉपर जो है वो मेंटेन रखता है। साथों साथ जो स्ट्रेंथ होती है हमारे बालों की मजबूती जो होती है, क्योंकि कई कई बार जब क्या होता है कि बाल हमारे जब कमज़ोर पड़ जाते हैं तो जब भी आप बाल बनाते हैं तो उस वक्त इस तरह से कंघी के ऊपर बहुत सारे बाल जो है वो जड़ के वहाँ पे रह जाते हैं और जिसको हम कहते हैं सिंपली Hair loss कहते हैं। किस तरह से बहुत सारे Hair loss आपके कंटिन्यूस होते रहते हैं। तो वो मेन है कि आपके बालों की जो स्ट्रेंथ है वो कम हो गए, वो कमज़ोर पड़ गए। तो ये टैबलेट के बेनिफिट से रहेंगे कि वो आपके बालों को मजबूती देगा कि जिससे Hair fall कम होगा। साथ ही साथ कई बार क्या होता है कि बाल पतले हो जाते हैं काफ़ी, तो ये मेडिसिन क्या करती है कि उनकी जो थिकनेस है वो प्रॉपर बना कर रखती है और साथों साथ जो बालों का जो टेक्सचर होता है वो ऐसा सेट करता है कि जिससे उनका जो Hair loss है वो प्रिवेंट हो जाए। क्योंकि कई बार बाल पतले हो जाते हैं, उनका टेक्सचर ऐसा हो जाता है कि जब उनका जो एंड होता है वो स्प्लिट एंड बन जाते हैं कि वहाँ से आगे फिर हेयर ग्रो ही नहीं करते और फिर बाल झड़ना जो है वो शुरू हो जाता है। तो कंक्लूजन देखिए तो स्पेशली ये मेडिकेशंस क्या करती है, हेल्थ इंप्रूव करती है हमारे बालों की। तो उसके आप बेसिक यूज़ समझ लेते हैं कि कौन से अलग अलग मेडिकल कंडीशंस में आप उसको यूज़ कर सकते हैं। तो सबसे पहले जो Hair fall की कंडीशन की, जिसको हम कहते हैं बाल झड़ना, कि यहाँ पे आप देखो कि जब आप बाल संवारते हैं तो बहुत सारे हेयर आपके लॉस हो जाते हैं। तो ये ऐसा प्रॉब्लम नहीं कि सिर्फ मेल के अंदर होता है, फीमेल्स के अंदर और मेल दोनों के अंदर, कि पुरुषों के अंदर भी ये Hair fall हो सकता है, महिलाओं के अंदर भी हो सकता है। तो दोनों के अंदर ये मेडिसिन Hair fall के ट्रीटमेंट में जो है वो यूज़ की जाती है। सेकंड, जो Hair loss होते हैं उसके ट्रीटमेंट में भी ये मेडिकेशन यूज़ की जाती है। तीसरी कंडीशन एलोपेसिया जो हम कहते हैं मेडिकल टर्म, उसके इलाज में। फिर आपके हेयर जो है वो बहुत ही वीक है, कमज़ोर है आपके बाल, और बाल जब कमज़ोर होते हैं तो वो झड़ना शुरू हो जाते हैं, जल्दी से वो टूट जाते हैं, तो उसके इलाज में भी आप ये टैबलेट को यूज़ कर सकते हैं। फिर जो लो हेयर ग्रोथ, कि बालों की ग्रोथ अच्छी नहीं होती, कि बाल चलो झड़ते भी नहीं है, कमज़ोर भी नहीं है, बट उनकी ग्रोथ कम होती है, वो जल्दी से ग्रो नहीं होते, लंबे नहीं होते आपके बाल, तो ऐसे कंडीशन में भी ये टैबलेट यूज़ की जाती है। फिर थिनिंग ऑफ हेयर, थिनिंग मतलब कि बाल पतले हो जाना। अब क्या होता है कि जब बाल आपके पतले हो जाते तो वो कमज़ोर पड़ जाते हैं, टूट जाते हैं और फिर वो झड़ना लग झड़ते हैं बाल। तो ऐसे कंडीशन को ठीक करने के लिए भी Keraglo Eva टैबलेट यूज़ किया जाता है। फिर जो स्प्लिट एंड्स जो कंडीशन कि यहाँ पे आप ये वाले बाल देखो तो उसके जो एंड है वो ऐसे बन जाते हैं कि वहाँ से आगे जो है उसकी ग्रोथ ना हो और वो और वो एंड से आगे जो बाल जो है वो टूट जाते हैं। तो ऐसे कंडीशन में ये टैबलेट यूज़ किया जाता है। फिर आपके बालों के अंदर डैंड्रफ वगैरह जमा होता है और उसके कारण भी Hair loss होता है और बाल आपके काफ़ी रफ हो गए हैं, तो उसके इलाज में भी Keraglo Eva के टैबलेट्स यूज़ किए जाते हैं। आगे समझ लेते हैं उसके डोज के बारे में। तो डेली एक टैबलेट जो है वो आपको खाना खाने के बाद लेनी होती है। तो ये जो टैबलेट है वो डेली एक ही आपको लेनी होती है। टोटल समझो कि ये दस टैबलेट का ब्लिस्टर है, तो आप जो है वो दस दिन तक डेली एक टैबलेट जो है वो लीजिए और उसके बाद आप जो है वो बेनिफिट्स जो देख सकते हैं। और ज़्यादा से ज़्यादा पहले थर्टी डेज़ तक आप उसका ट्राई करें और उसके बाद आगे प्रॉपर ऐसे कुछ हेयर ऑयल्स भी आते हैं वो भी आप साथ में यूज़ करते हैं कि जिससे बालों की मजबूती और भी बनी रहे। बिकॉज़ ये टैबलेट तो आपको न्यूट्रिशन देगा, पर साथ में जो कुछ ऐसे पॉपुलर हेयर ऑयल्स आते हैं कि जो बालों को मजबूती प्रदान करने में हेल्प करते हैं, जैसे कि सेसा का भी ऑयल आता है वो भी आप उसके साथ में यूज़ कर सकते हैं।
फिर अब ये टैबलेट के हम साइड इफ़ेक्ट्स देखें तो कुछ लोगों को नोजिया वॉमिटिंग फील होता है ये मेडिकेशंस लेने के बाद। तो ये एक कॉमन साइड इफ़ेक्ट, ऐसे कोई सीरियस कॉम्प्लिकेशंस नहीं है। नोजिया वॉमिटिंग की जो उल्टी हो जाना, जी घबराना, ऐसे कुछ लोग फील करते हैं। कुछ लोगों को स्टमक मतलब कि पेट में दर्द होता है, ऐसा कंडीशन फील करते हैं। कुछ लोगों को सर दर्द जैसा फील करते हैं। कई बार स्टूल जो है वो आपका सॉफ्ट हो सकता है और कुछ लोगों को ये टैबलेट अगर सूट ना हो तो उनको दस्त हो जाते हैं, डायरिया हो जाते हैं। कुछ लोगों को डकार आते रहते हैं ये टैबलेट्स लेने के बाद, कि जिसको हम मेडिकल टर्म्स के अंदर बेल्चिंग कहते हैं। और इंटेस्टाइनल गैस मतलब कि पेट में गैस भी बन सकती है ये मेडिकेशन लेने के बाद। तो ये ऐसा नहीं कि हर किसी को ये साइड इफ़ेक्ट होते हैं, ओनली कुछ केसेस के अंदर ये साइड इफ़ेक्ट देखे जाते हैं और ये भी काफ़ी माइनर है। आगे देख लेते हैं उसके वार्निंग के कौन से कंडीशन में Keraglo Eva टैबलेट को आप यूज़ ना करें या फिर प्रॉपर प्रिकॉशंस के साथ यूज़ करें। तो अगर आपको एलर्जी है कि ये टैबलेट के अंदर यूज़ किए गए किसी भी इंग्रेडिएंट की आपको एलर्जी है तो ये टैबलेट को यूज़ नहीं करनी चाहिए, बिकॉज ये टैबलेट लेने से आपको हाइपर सेंसिटिविटी रिएक्शंस हो सकती है, जैसे कि आपके फेस के ऊपर या फिर आपके चेहरे के ऊपर रैशेस डेवलप हो सकते हैं, सूजन आ सकती है। तो ये टैबलेट को यूज़ ना करें अगर आपको एलर्जी है इसकी। सेकंड, अगर आप प्रेग्नेंट हैं तो प्रॉपर आपके गायनेकोलॉजिस्ट के सलाह के बाद ही उसको यूज़ करें या फिर प्रॉपर प्रिकॉशंस के साथ या फिर उसको अवॉइड करें, बिकॉज कई बार प्रेगनेंसी कॉम्प्लिकेशंस हो तो आपको प्रॉपर आपके जो रेगुलर रूटीन जहाँ पे आप गायनेकोलॉजिस्ट को दिखाते हैं वहाँ पे एक बार कंसल्ट करके ही यूज़ करें। Same like that breast feeding के दौरान भी आप प्रॉपर आपके गायनेकोलॉजिस्ट के सलाह के अकॉर्डिंग टू यूज़ करें। अगर आपका लीवर फेल है तो ये मेडिकेशंस को जो है वो नहीं लेनी चाहिए। साथों साथ आपकी किडनी भी फेल है तो भी ये मेडिकेशन को आप यूज़ ना करें। और अगर आपको पेप्टिक अल्सर है कि आपके स्टमक के अंदर ऑलरेडी अल्सर है तो भी ये टैबलेट को यूज़ ना करें। तो ऐसे ही सीखे दवाइयों के बेसिक यूज़ के बारे में, फिर उनके डोज के बारे में, उनकी साइड इफ़ेक्ट्स क्या होती है, वार्निंग क्या रहती है और कॉन्ट्राइंडिकेशंस, वो भी एक साल तक अफोर्डेबल प्राइस में सरल भाषा में PHARMAROCKS मोबाइल एप्लीकेशन के ऊपर और एक्सेस करिए स्पेशल ऑफर का PHARMAROCKS की ऐप ऊपर। तो Android user Android app download करें या फिर nine zero one six three one two zero two zero पे हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं। तो Android user Android app download कर सकते हैं, iPhone यूज़र ऐप स्टोर से, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, या फिर nine zero one six three one two zero two zero number पे आप हमें कॉल या व्हाट्सएप कर सकते हैं। Good luck and all the best.